यार देखो आज ना मैं आप लोगों से बात करने आया हूं क्योंकि आज हमारे पास कुछ भी ओफर नहीं है कोई भी डिसकाउंट नहीं है मन्त चलना है जिसमें फिस्टीवल्स भी आ रहे हैं और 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 एजन्सी या और तो को हमारे डिसकाउंट ना देने के पीछे क्या रीजन है सबसरे पहली बात तो यह है कि अगर market में क्या हरो किया कर रहा है आपको sell क्लिकशिश कर रहा है आपको कुछ नज बेचने की कोशिश कर रहा है और आपको किए आपको discounts तो आप भी वही जाते हो जहां पर आपको discount अच्छा मिल रहा होता है लेकिन हम लोगों का जो prospect लोग दिसकाउंट आपको दे रहे हैं उसमें उनका फायदा दाता है यह आप सोच हो कि यार फायदा है किसका मेरा मनना यह अगर को यह आपको डिसकाउंट में प्रोडक्क या सर्विस विए पैसा चार्ज करता है अब मैं आपको सीधा से एक्जाम्बल बताता हूं आइफोन है या पर कोई भी कोई भी कंपनी हो गई जैसे कि कोका कोला हो गई या कोई भी कंपनी आप ले लिए जिसमें वो नॉर्मली इतना ज्यादा डिस्काउंट नहीं देते हैं कोई डिसकाउंट नहीं है उनका नोर्मल जो उनका क्क्वालिट पॉलिटी हो रहा है बिना किसीक्सकाउंट के कि विकॉस टे the trust they have the quality and let me tell you के हमारे पास क्या है हमारे पास भी आपको देने के लिए quality and the trust यही दो चीज़े हैं जो हम आपको दे सकते हैं क्योंकि हमारे काम करने का तरीका है तुर्वास are different first we work on content then after we try to get attention of your audience हम आपके audience के attention लेने की कोशिश करते हैं आपके content पे then महां से हम trust generate करवाते हैं और trust generate करवाने के बाद transaction automatically होता है तो हम लोग जो आपको offer नहीं दे रहा है उसके पीछे reason यही है I am really really sorry लेकिन हाँ अगर आप हमारे पास आओगे और आपका trust maintain रहेगा आपको quality services quality product मिलेगा हमारे एक simple सा recommendation और है अगर आप आप आज offer की तरफ जा रहे हो और आप थोड़ा सा quality से compromise कर रहे हो तो मेरा recommendation यह है कि आप मत जाओ आप थोड़ा सा wait करो अपने budgets बढ़ाओ उसके बाद आपको service या उस product को आप मिलते अनले वीडियो में यह नॉर्मल बात चीत थी तो आज कोई भी offer नहीं है थैंक्यों सो मच पो वाचिंग थैंक्यू थैंक्यू आप थैंक्यू